Hi guys, BSc nursing का नंबर वन चैनल Study Medium में आप सभी का स्वागत है। अगर BSc नर्सिंग का आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये सीरीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सभी को क्लासेज एक साथ देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाएं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहाँ पे आपको कोर्स भी मिल जाएगी जो सबसे सस्ती होगी। वहाँ पे आपको Pdf भी मिलेगा। अगर ये Pdf आप पढ़ लेते हैं तो इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, श्वसन केंद्र जो कि निःश्वसन तथा निःश्वसन पर नियंत्रण रखते हैं वह उपस्थित होते हैं। इसके ऑप्शन है सुषुम्ना में, सेरिबेलम में, मेडुला ऑब्लांगेटा में या हाइपोथैलेमस में। श्वसन केंद्र जो कि निःश्वसन तथा निःश्वसन पर नियंत्रण रखते हैं वह मेडुला ऑब्लांगेटा में उपस्थित होते हैं। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रचना फुफ्फुस के विभाजित प्रतिक्रिया का अंतिम के भाग है जो गैसीय विनिमय का स्थान है? इसके ऑप्शन है ट्रेकियोल, वायु कूपिकाएं, श्वसनिकाएं या वायु कोष्ठिकाएं। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा, वायु कोष्ठिकाएं फुफ्फुस की विभाजित प्रतिक्रिया का अंतिम भाग है जो गैसीय विनिमय का स्थान है। Option D is the right answer. Question number third, एक निश्चित तापक्रम जैसे 20 डिग्री सेल्सियस पर भीतर आने वाली O2 व निष्कासित CO2 के अनुपात में O2 अधिक होता है। इसके ऑप्शन है मुख गुहिका व त्वचीय श्वसन में, फुफ्फुसीय मुख गुहिका व त्वचीय श्वसन में, त्वचीय श्वसन में या फुफ्फुसीय श्वसन में। तो इसका correct answer option number A हो जाएगा, मुख गुहिकाएं व त्वचीय श्वसन में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर का सारा हीमोग्लोबिन फेफड़ों से बाहर जाते समय ऑक्सीकृत हो जाता है तथा ऊतकों में पहुंचकर यह ऑक्सीजन छोड़ देता है, क्योंकि ऑक्सी हीमोग्लोबिन का अपचयन हो जाता है। फेफड़ों की तुलना में ऊतकों में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता अधिक तथा ऑक्सीजन की सांद्रता कम हो जाती है। ऑक्सी हीमोग्लोबिन में ऊतक ऑक्सीजन का अवशोषण कर सकते हैं या ऊतकों में ऑक्सीजन की सांद्रता अधिक व कार्बन डाइऑक्साइड की कम होती है। तो रुधिर का सारा हीमोग्लोबिन फेफड़ों से बाहर जाते समय ऑक्सीकृत हो जाता है तथा ऊतकों में पहुंचकर ऑक्सीजन छोड़ जाता है, क्योंकि फेफड़ों की तुलना में ऊतकों में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता अधिक तथा ऑक्सीजन की सांद्रता कम होती है। So option number B is the right answer. Question number five है, एक ग्राम ब्लैंक्स से अधिक ऊर्जा उत्पन्न होती है। इसके ऑप्शन है विटामिन, शुगर, प्रोटीन या वसा। तो एक ग्राम वसा से अधिक ऊर्जा उत्पन्न होती है। Right answer option number D.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस में डीएनए पाया जाता है? इसके ऑप्शन है सेंट्रियोल, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया या गोल्जी काय। तो माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए पाया जाता है। Option C is the right answer. Question number seven, निम्न में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता? ईस्ट, जीवाणु, अमीबा या कवक। तो जीवाणु में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है। Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, केंद्रक झिल्ली किसमें नहीं पाया जाता? कवक, वायरस, अमीबा या जीवाणु। जीवाणु में केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होता है। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है? गुणसूत्र, माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड या गोल्जी काय। तो इसका correct answer option number C होगा, सबसे बड़ा कोशिकांग प्लास्टिड होता है। सबसे बड़ा कोशिकांग प्लास्टिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव आंत में पाए जाने वाला जीवाणु कौन सा है? कॉरिनोबैक्टीरियम, एस्चेरिचिया कोलाई, वाइब्रियो कॉलरी या बैसिलस एंथ्रेसिस। तो मानव आंत में पाए जाने वाला जीवाणु एस्चेरिचिया कोलाई होता है। Option B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे यातायात प्रबंधक कहा जाता है? Option A lysosome, B ribosome, C Golgi काय या डी माइटोकॉन्ड्रिया। तो यातायात प्रबंधक कहा जाता है गोल्जी काय को। गोल्जी काय का काम होता है लाइसोसोम का निर्माण करना, जटिल पॉलीसेकेराइड का संश्लेषण करना तथा एक्रोसोम का निर्माण करना। Option C is the right answer. Golgi काय को यातायात प्रबंधक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन पादप का उदाहरण है? बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ या प्लाज्मोडियम। तो इसका correct answer option number A होगा, बैक्टीरिया एक पादप का एग्जाम्पल होता है। Option A is the right answer. Next question है, फूलों का रंग कौन प्रदान करता है? क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट या टोनोप्लास्ट। तो फूलों को रंग क्रोमोप्लास्ट प्रदान करता है। क्रोमोप्लास्ट के कारण ही फूलों में रंग होता है। Option A is the right answer. Question number fourteen, RNA कितने प्रकार के होते हैं? एक, दो, तीन या चार। तो आरएनए तीन प्रकार का होता है। आरएनए की संरचना में राइबोज शर्करा तथा थाइमीन के स्थान पर यूरेसिल बेस होता है। यह तीन प्रकार का होता है, एमआरएनए, टीआरएनए तथा RNA. So correct answer option number C.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए अणु के क्षारक इकाई में एडेनिन तथा थाइमीन के बीच कितने हाइड्रोजन आबंध होते हैं? एक, दो, तीन या चार। तो डीएनए अणु क्षारक के इकाई में एडेनिन तथा थाइमीन के बीच दो हाइड्रोजन आबंध होते हैं। So correct answer option number B. और साइटोसिन एवं गुआनिन के बीच तीन हाइड्रोजन आबंध होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस वर्ग के पौधों में फूल और बीज नहीं होते हैं? इसके ऑप्शन है क्रिप्टोगैम्स, ब्रायोफाइटा, थैलोफाइटा या टेरिडोफाइटा। तो क्रिप्टोगैम्स वर्ग के पौधों में फूल और बीज नहीं पाया जाता। क्रिप्टोगैम्स एक ऐसा समूह है जिसमें कम से कम उन्नत पौधे शामिल होते हैं, इसमें फूल और बीज नहीं होते। जैसे एग्जाम्पल है इसका शैवाल, लाइकेन, मॉस, फर्न आदि। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कवक और शैवाल से मिलकर क्या बनता है? लाइकेन, एसिटेबुलेरिया, फंगस, नीलहरित शैवाल। तो कवक और शैवाल से मिलकर लाइकेन बनता है। लाइकेन कवक और शैवाल से मिलकर बनता है और शैवाल फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया से भोजन तैयार करता है और कवक उसकी रक्षा करता है। So correct answer option A. अगला क्वेश्चन है, बैक्टीरियोफेज क्या है? इसके ऑप्शन है जीवाणु जो विषाणु को मार देते हैं, विषाणु जो जीवाणु को मार देते हैं, विषाणु जो कवक को मार देते हैं या कवक जो जीवाणु को मार देते हैं। तो बैक्टीरियोफेज विषाणु जो जीवाणु को मार देते हैं। बैक्टीरियोफेज एक न्यूक्लिक एसिड अणु से बने होते हैं जो प्रोटीन संरचना से घिरा होता है। यह एक विषाणु है जो जीवाणु को मार देता है। Option B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, कीटभक्षी पौधे कीड़ों को क्यों मार डालते हैं? यूरिया के लिए, अमोनिया के लिए, नाइट्रोजन के लिए या ऑक्सीजन के लिए? कीटभक्षी पौधे कीड़ों को नाइट्रोजन के लिए मार डालते हैं। Option C is the right answer. Next question है, पौधे में सबसे ज़्यादा रोग किसके माध्यम से होता है? जीवाणु, विषाणु, कवक या कीड़ों द्वारा? पौधों में सबसे ज़्यादा रोग कवक के माध्यम से होता है। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा।
वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए और चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। और तैयारी को अच्छे से करना है तो आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाएं, वहाँ पे आपको पेड course मिल जाएगा बहुत ही सस्ते में। और अगर Pdf डाउनलोड करना है तो वो भी आपको हमारे ऐप में ही मिलेगा, बहुत ही शानदार दस हज़ार क्वेश्चन के साथ। अगर ये Pdf आप पढ़ लेते हो तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अधिक जानकारी के लिए हमारे इस नंबर पर संपर्क करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।